हेलो बच्चों, कैसे हो सब? मैं हूं निकिता और मैं स्वागत करती हूं आप सभी का Doubtnut में। So guys, antonyms and synonyms हम पढ़ रहे थे और आज आज की वोकैब क्या होती है, यानी कि वोकैब शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं इसको, वोकैबुलरी होता है ये। सो वोकैबुलरी क्या होती है, क्यों ज़रूरी है, एक इंसान की वोकैबुलरी स्ट्रांग होगी तो क्या फ़ायदे होंगे, लिखने में अंग्रेज़ी अच्छी होगी, बोलने में अच्छी होगी, सुनने में, समझने में, हर तरीके से पूरी इंग्लिश या कोई भी भाषा तभी आप उसको पकड़ सकते हो, मुट्ठी में कर सकते हो अगर आप उस भाषा के शब्दों को जानते हो। और ज़्यादा से ज़्यादा शब्दों को जानते हो तो ज़्यादा से ज़्यादा अलग तरीके से ज़्यादा से ज़्यादा आप अपनी भाषा को अच्छा कर पाओगे। सो antonyms and synonyms क्या होते हैं? एक शब्द के विलोम शब्द या सिमिलर मीनिंग वाले समानार्थी शब्द। ठीक है बच्चे, तो आज की लेक्चर में भी हम क्या करेंगे, आज के लेक्चर में भी हम कुछ नए 15 वर्ड्स लेकर आई हूं मैं, और नए 15 वर्ड्स के हम मीनिंग जानेंगे, मीनिंग के साथ उस शब्द का विलोम शब्द कौन सा होगा वो जानेंगे, यानी कि एंटोनिम, और उसका सेम मीनिंग वाला दूसरा शब्द कौन सा होगा जिसको हम पर्यायवाची कहते हैं, सिनोनिम्स भी जानेंगे। बेटा मैं पहले ही आप लोगों को बता चुकी हूँ, देखो लेक्चर नंबर वन में हमने यही किया था, ठीक है, लेक्चर नंबर टू में भी यही होने वाला है। लेकिन मैं आपको पहले ही बताना चाहती हूँ कि अगर आप सोचो कि मैम हमें वो वाले ही एंटोनिम सिनोनिम, मतलब क्या केवल यही एंटोनिम सिनोनिम मैं पढ़ करके जाऊंगा तो क्या यही एग्जाम में आने वाले हैं, तो बेटा समझो कि हम लोग को एग्जाम्स में ना ये कोई चैप्टर नहीं है या ये grammar का रूल नहीं है कि भाई मैंने ये नियम बता दिया और ये नियम हर जगह इस्तेमाल होता है, या ये लिटरेचर का चैप्टर नहीं है कि मैंने आपको कहानी सुना दी अब उस कहानी में से ही सवाल आएंगे। अंग्रेजी भाषा में दस लाख से भी ज्यादा शब्द होते हैं, टेन लैक्स प्लस, टेन लैक्स से भी ज्यादा शब्द होते हैं। अब सारे शब्द और, और एग्जामिनर जो है, जो आपका एग्जाम ले रहा है, वो कोई भी शब्द उठा करके पूछ सकता है कि इसका मतलब बताओ, ठीक है। सो यहाँ पर क्या है, हमारी कोशिश ये है कि हम ज्यादा से ज्यादा शब्दों को अगर जान सकेंगे, पहचान सकेंगे, उनका मतलब जानते होंगे, उनका इस्तेमाल जानते होंगे, तो हम आंसर कर पाएंगे। हाँ, मैं आपको ऐसे शब्द यहाँ पर पढ़ा रही हूँ, मैं ऐसे वर्ड्स आपको प्रैक्टिस करवा रही हूँ जो अधिकतर एग्जाम में आते हैं, ठीक है, लेकिन इसके बाहर से भी आ सकता है, क्योंकि ये ऐसी चीज नहीं है कि यही पढ़ा दिया और यही आता है, ठीक है। यहाँ पे मैं सारे वर्ड्स ऐसे लेकर के आई हूँ जो अधिकतर आपके एग्जाम्स में ही आएंगे और एग्जाम्स में आते भी आए हैं, इसी में से पूछा जाता है, पर कभी कभार बाहर का भी आ सकता है। तो आपकी तरफ से यहाँ पर मेहनत आनी चाहिए कि आप लोग ज्यादा से ज्यादा किताबें, न्यूज़पेपर पढ़ते रहो, और किताबें न्यूज़पेपर पढ़ने से जितना भी नए शब्द आपको मिले तो उनका मीनिंग आप लोग लर्न कर लेना। अब लर्न करने में मैं ये कह रही हूँ कि बेटा लर्न करनी चीजें बहुत जल्दी हम भूल जाते हैं। सो यहाँ पर आपको, आपके लिए अगर मैं बात करूं तो बेटा बच्चे आपको क्या करना होगा, यहाँ पर आपको ध्यान रखना होगा कि एक शब्द अगर दिन के पांच नए शब्द आप उठाते हो, पांच नए शब्दों की मीनिंग अगर आप सर्च करते हो, तो केवल उनको रट्टा मार करके मत रख देना, उनको कोशिश करना उस पूरे दिन में इस्तेमाल कर सको ज्यादा से ज्यादा। तो क्योंकि ऐसे ही वोकैबुलरी बढ़ेगी। लर्न करके छोड़ दिया ना तो भूलने में पांच सेकंड नहीं लगेंगे, पांच सेकंड भी नहीं लगेंगे। सो, आपको क्या करना है, आपको पूरे दिन में उसको प्रैक्टिस करनी है, आपको पूरे दिन में उसको इस्तेमाल करना है। शब्द को इस्तेमाल करोगे अपने आप हमेशा दिमाग को याद रहेगा, फिर कभी भूलोगे नहीं, फिर आपकी प्रैक्टिस में आ जाएगा। ठीक है, चलो। सो, आज की क्लास के हम लोग antonyms and synonyms को शुरू कर देते हैं। सो, पहला जो है, पहला है जुबिलेशन। ए टू जेड हम जा रहे हैं, ठीक है। अब ए से लेकर के आई तक मैंने आपको पिछली क्लास में करवा दिए थे, जेड से जे, जे से लेकर के जेड तक के आज मैं करवाऊंगी, ठीक है। सो जुबिलेशन का मतलब क्या होता है? A feeling of great happiness and triumph, भाई आनंदोत्सव, ऐसी खुशी। जुबिलेशन का मतलब होता है ऐसी खुशी जिसके अंदर हम बहुत ज्यादा खुश होते हैं जीत की, कि यस मैंने कर दिया, जुबिलेशन। देखो आ, अगर मैं बोलूँ गोल्डन जुबली सुना है कि यार लोगों को, लोगों की शादी को पचास पचास साल हो जाते हैं तो गोल्डन जुबली मनाते हैं, सिल्वर जुबली मनाते हैं। जुबली क्या होता है? किसी चीज का सेलिब्रेशन, किसी चीज का सेलिब्रेशन, ठीक है। जुबिलेशन यानी कि जब आप क्या होते हो, बहुत खुश। और सेलिब्रेशन कब करते हैं हम? हम चीजों को तभी मनाते हैं, है ना, जब हम बहुत ज्यादा खुश होते हैं। तो एक बहुत ही बहुत ही ज्यादा खुशी की फीलिंग जिसमें आप क्या करते हो, आप सेलिब्रेट करते हो, किसी चीज के ऊपर जीत सेलिब्रेट करते हो, ठीक है। अगर हम बात करें कि भाई इंडिया ने पाकिस्तान को हरा दिया, बुरे तरीके से हरा दिया, वर्ल्ड कप में हरा दिया, तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग खुशी मनाएंगे, हम बहुत ज्यादा खुश हो जाएंगे और हम सेलिब्रेट करेंगे उस चीज को, हम उस ट्रायम्फ को, उस विजय को, उस जीत को मनाएंगे। सो उसको हम जुबिलेशन बोल देंगे। सिंपल, कुछ भी अलग नहीं है, कुछ भी डिफिकल्ट नहीं है। सो जुबिलेशन होता है खुशी की, खुशी की feeling, feeling of great happiness, बहुत ज़्यादा खुशी जब हमें महसूस होती है और हम किसी चीज़ की विजय को मना रहे होते हैं, तब हम जुबिलेशन वर्ड का इस्तेमाल करते हैं। अब देखो इसका विपरीत क्या हो जाएगा, इसका विपरीत हो जाएगा खुशी का उल्टा क्या होता है, उदासी। यार क्या ही कुछ मनाना, क्या ही जीत मनाना, हम तो उदास है, हमें तो खुशी है ही नहीं। सौरो या पीड़ा, एग्नी, है ना, एग्नी क्या होता है, पीड़ा। और इसी का, इसी का सेम क्या हो जाएगा, ट्रायम्फ यानी कि विजय, जॉय यानी कि खुशी। जॉय का मतलब क्या होता है, उसका मतलब भी खुशी होता है, है ना। सो यहाँ पर jubilation, a feeling of great happiness यानी कि बहुत ही ज्यादा खुशी जब हमें महसूस हो, या फिर क्या हो, या फिर जब हम किसी चीज को, किसी विजय को मना रहे हो, है ना, जीत की, जीत की फीलिंग जब हम बहुत खुश हो। सो वही चीज क्या हो सकती है, उसके सिनोनिम्स हो सकते हैं विजय, ट्रायम्फ या फिर खुशी, जॉय। और विपरीत क्या होगा, पीड़ा या फिर दुख, ठीक है। चलो अगला वर्ड आ जाता है आपके सामने लॉन्गेविटी। लॉन्गेविटी का मतलब है लॉन्ग, लॉन्ग मतलब लंबा, विटी मीन्स उम्र, लॉन्गेविटी मतलब लंबी उम्र। सो, लंबी उम्र, जब हम किसी की लंबी उम्र की आशा करते हैं ना, तो हम क्या करते हैं, लॉन्गेविटी की hope, we hope for longevity यानी कि लंबी उम्र। लॉन्गेविटी का मतलब होता है लंबी उम्र, बस ज्यादा कुछ मुश्किल नहीं है, इजी है।
ठीक है, लॉन्गिविटी मीन्स लंबी उम्र, और इसका समानार्थी क्या होता है? ड्यूरेबिलिटी, वाइटैलिटी। यानी इनका भी क्या मतलब होता है? इनका मतलब भी होता है लंबी उम्र, चीज जब लंबी चल जाए, ठीक है, ड्यूरेबल। हम बोलते हैं ना यार ये चीज बहुत ही ड्यूरेबल है, यानी कि लंबा चलने वाला चीज है ये, इसकी लंबी उम्र रहेगी इस चीज की। अब मम्मी क्या है, हमारी मम्मी एक टपरवेयर का या कोई अच्छी सी प्लास्टिक की बोतल लेकर आई, तो वो पूछती है ना कि ये ड्यूरेबल है कि नहीं है, लंबा चलेगा कि नहीं चलेगा या जल्दी टूट जाएगा, है ना। सो, हम ड्यूरेबिलिटी भी बोल सकते हैं, किसी चीज की लंबी उम्र, किसी इंसान की लंबी लंबी उम्र, किसी चीज की लंबी उम्र, ये चीज लंबे समय तक चलेगी, तो उसको हम ड्यूरेबिलिटी, वाइटैलिटी या फिर आप उसके लिए लॉन्गेविटी शब्द का इस्तेमाल कर सकते हो। ये समानार्थी है, इनका सेम मीनिंग है। एंटोनिम इसका हो जाता है डिसकंटिन्यूएंस, यानी कि कोई चीज जब लंबी चलेगी ही नहीं तो क्या हो गया, यानी कि वो लंबी कंटिन्यू होने ही नहीं वाली, लंबी लगातार चलने ही नहीं वाली है, वो तो बीच में ही क्या हो जाएगी, खत्म हो जाएगी। तो डिसकंटिन्यूएंस ये हो जाता है इसका विपरीत शब्द। इजी है, सिंपल है, ठीक है बच्चे। सो अगले वर्ड पर हम आ जाते हैं और इसका अगला वर्ड क्या हो जाएगा, इसका अगला वर्ड हो जाएगा वर्ड नंबर थ्री, म्यूंडेन। ठीक है, इसे म्यूंडेन नहीं बोलेंगे, मुंडेन बोलेंगे। क्या बोलेंगे? मुंडेन। मुंडेन का मतलब होता है लैकिंग इंटरेस्ट और excitement, dull of this earthly world rather than a heavenly और स्पिरिचुअल वन। अब यहाँ पर इसके दो मतलब होते हैं, मुंडेन के दो मतलब होते हैं। पहला मतलब होता है जब हमें किसी चीज में दिलचस्पी नहीं होती और एक्साइटमेंट नहीं होती, dull, lacking interest, excitement, dull. हम बोलते हैं ना कि पिकनिक का नाम सुनते ही सभी के अंदर क्या आ जाता है, जोश आ जाता है, अरे पिकनिक पर जा रहे हैं, अरे वाह तीन दिन के लिए ट्रिप पर लेकर जा रहे हैं स्कूल वाले हमको, अरे वाह। तो वो एक्साइटमेंट, वो अलग ही खुशी की लहर दौड़ पड़ती है बच्चों में। पहले ही मतलब स्कूल में फिर पढ़ाई नहीं होती, फिर अगर पता चल जाता है ना कि स्कूल वाले पिकनिक पर लेकर जा रहे हैं तीन दिन की छुट्टियों पर, कहीं घुमाने लेकर जा रहे हैं, मम्मी पापा से लगा अरे वाह घूमने को मिलेगा दोस्तों के साथ में, तो अलग ही खुशी होती है। फिर नहीं होता किसी का भी पढ़ाई में ध्यान, फिर एक्साइटमेंट होती है, फिर रात को नींद नहीं आती, फिर तो प्लानिंग चलती रहती है कि हम जाएंगे घूमने तो हम क्या करेंगे कैसे करेंगे। बट सोचो वहीं पर किसी इंसान को दिलचस्पी नहीं है, वो कह रहा है यार क्या ही फर्क पड़ता है, बोरिंग है ना, उसको बिल्कुल भी खुशी ही नहीं है, उसे एक्साइटमेंट ही नहीं है। तो क्या बोलेंगे यार कितना डल इंसान है, बताओ इतनी अच्छी खबरें सुनकर भी उसको क्या नहीं हुआ, उसे उसे खुशी नहीं हुई, उसे एक्साइटमेंट नहीं हुई, है ना, उत्सुक ही नहीं है बिल्कुल भी जाने के लिए, बिल्कुल भी खुशी नहीं दिखा रहा, बड़ा डल है, बड़ा चुप चुप और उदास और बोरिंग तरीके से बैठा हुआ है। ठीक है, एक तो मंडेन का मतलब ये होता है। दूसरा मतलब होता है बेटा ऐसी चीज जो इस सांसारिक दुनिया की क्या है, earthly world rather than a heavenly, जो इस सांसारिक दुनिया की है ना कि बाहरी दुनिया की, है ना। हम बोलते हैं ना सांसारिक कि भाई इस इस दुनिया से जुड़ी हुई, ना कि ऐसी जो बाहरी दुनिया से जुड़ी हुई हो। भाई ऐसी बातें करो जो हमारी दुनिया में क्या है, हमारे दुनिया में पॉसिबल है, सांसारिक बातें करो, है ना। कई सी ऐसी बातें होती है ना जिसमें हम ऐसी दुनिया जहान की अलग ही बात कर जाते हैं जो पॉसिबल भी नहीं है। तो कौन सी बातें हो रही है, ये तो स्पिरिचुअल बातें हो रही है, भगवान की, परमात्मा की अलग ही बातें हो रही है, वो कौन सी हमारी दुनिया से जुड़ी हुई है, वो तो फिर बहुत ही ऊपर लेवल की, हाई लेवल की बातें हो जाती है, जहाँ पे हम चीज़ों को जिन चीज़ों को हमने नहीं भी देखा है, जो इस संसार से नहीं भी जुड़ी हुई है, जो कहाँ है, जो स्पिरिचुअल लेवल पे, धर्मात्मिक लेवल पे, आत्मिक लेवल पे है, है ना, तो क्या है, उन चीज़ों की बातें ना करके इस धरती की, जो धरती से जुड़ी हुई चीज़ें हैं उनकी बातें करना, वो भी मुंडेन हो जाता है। ठीक है बेटा, अब यहाँ पर सिनोनिम क्या हो जाएगा, देखो अगर हम बात करें तो सिनोनिम हो सकता है इसका कि हम बोल रहे हैं मुंडेन। अब कोई इंसान जो है जिसकी दिलचस्पी नहीं है, जो क्या है, जो किसी चीज़ में ऐसे डल बैठा हुआ है यार, इंटरेस्ट ही नहीं आता उसको, तो हम उसको मुंडेन बोल सकते हैं या बोरिंग बोल सकते हैं या डल बोल सकते हैं कि यार बड़ा ही डल है, बड़ा ही बोरिंग इंसान है, बड़ा ही टेडियस इंसान है। ये शब्द भी उसके लिए इस्तेमाल हो सकते हैं क्योंकि इनका सेम मीनिंग है। अगर अब मैं कोई चीज़ बोलूँ कि क्या है, अगर मैं बोलूँ कि कोई चीज़ जो है वो संसारिक है, यानी कि हमारे संसार से जुड़ी हुई है, ना कि ना कि अलग ही, है ना, अलग ही स्वर्ग की बातें हो रही हैं, अप्सराओं की बातें हो रही हैं, वैसी बातें नहीं है, हमारे पृथ्वी से जुड़ी हुई बातें हैं, तो उसके लिए हम अर्थली भी बोल सकते हैं कि अर्थ से रिलेटेड अर्थली, इसके लिए अर्थली वर्ड भी यूज हो सकता है। तो ये भी क्या है, ये भी सिनोनिम है। अब इसका उल्टा क्या हो जाएगा कि ऐसी बातें जो बहुत ही अलग हैं, एक्स्ट्राऑर्डिनरी, जो काल्पनिक हैं, जिनकी आप कल्पना करते हो, जिनका असलियत कुछ नहीं है संसारिक दुनिया से, तो उसमें कोई अस्तित्व नहीं है उसका, कल्पनाओं में है हमारी, अप्सराएं और क्या है, एलियंस, ये सब क्या है, क्या ये सच में है, क्या ये जमीन पर हैं, क्या ये हमारे संसार से जुड़े हैं? नहीं, पर ये हमारी कल्पना में है, हम इसको इमेजिन करते हैं। सो क्या हो गया, मुंडेन ऐसी चीज होती है जो हमारे पृथ्वी से, हमारे आज से, हमारे अभी से, हमारी दुनिया से, हमारे संसार से जुड़ी हुई है। इसका विपरीत जो हमारे संसार से नहीं जुड़ी, कल्पना में है। ठीक है, इमेजिनेटिव। सो ये हो गया हमारा वर्ड नंबर थ्री। आ जाते हैं वर्ड नंबर फोर पे, नॉन चैलेंज। नॉन चैलेंज का मतलब क्या होता है? फीलिंग और appearing casually calm and relaxed, not displaying anxiety, interest और एंथुसियाज्म। नॉन चैलेंज का मतलब होता है जब एक इंसान बेपरवाह होता है, मतलब चीजों को लेकर के बड़ा ही शांत है, काम। काम का मतलब क्या होता है? काम का मतलब होता है शांत, है ना, रिलैक्स्ड, कोई उसे घबराहट नहीं हो रही है, कोई उत्तेजित नहीं हो रहा है, कोई दिलचस्पी नहीं दिखा रहा है, कोई जोश नहीं है उसके अंदर। एंथुसियाज्म का मतलब होता है जोश, कोई जोश नहीं उस इंसान के अंदर। तो हम क्या बोल देते हैं, हम बोलते हैं यार बड़ा ही नॉन चैलेंज सा बंदा है, मतलब कि बड़ा ही डिसइंटरेस्टेड सा है, बड़ा ही कूल बंदा है, बड़ा ही काम है, ना तो इसे एक्साइटमेंट, ना ही इसे क्या, ना ही इसे कोई एक्साइटमेंट हो रही है, ना ही इंटरेस्ट दिखा रहा है, बड़ा ही शांत है। इतनी बड़ी खबर सुनकर के भी कई बार क्या होता है, जैसे हम लोग बोलते हैं ना कि बहुत ही बड़ी खबर कि भाई जैसे इंडिया पाकिस्तान का मैच, अब इंडिया पाकिस्तान का मैच एक ऐसी चीज़ है कि हर इंसान के अंदर बहुत ज़्यादा क्या आ जाता है, जोश कि अरे भाई इंडिया जीतेगा। लोग ऑफिस से जल्दी छुट्टी लेकर के घर चले जाते हैं, है ना, ट्यूशन की छुट्टी जल्दियाँ जल्दी हो जाती है, ट्यूशन की छुट्टियाँ। सो क्या है, सब लोग क्योंकि इंटरेस्ट दिखाते हैं। अब एक इंसान बेपरवाह, क्या है यार इंडिया पाकिस्तान का ही तो मैच है, कौन सी बड़ी बात है, हार गई इंडिया तो हार गई। लेकिन दूसरे लोग तो बड़ी उनको क्या हो जाती है, उनको बहुत जल्दी टच हो जाती है बात कि इंडिया हार गई तो तुम इतने शांत कैसे बैठे हो।
तुम तो बड़े कैसे इंसान हो, तुम तो बड़ी नॉन चैलेंट इंसान हो, मतलब तुम अभी भी शांत हो, भारत हार गया पाकिस्तान से, इसको सुन के तुम्हें बिल्कुल गुस्सा नहीं आ रहा है, मतलब तुम्हें कोई परवाह ही नहीं है, तुम इतने कूल कैसे बैठे हो, इतने शांत कैसे बैठे हो, कोई तुम्हें कोई उत्तेजित ही नहीं हो रहे, तुम तो अंदर से कुछ फीलिंग ही नहीं आ रही है तुमको, इतने इतनी कोई तुम्हें कोई तुम्हें बिल्कुल भी दिलचस्पी ही नहीं है इस चीज के अंदर। सो, जो ऐसा इंसान होता है ना जो चीजों को लेकर के बहुत ही कूल रिलैक्स, उसे कोई परवाह ही नहीं है, उसे कोई टेंशन ही नहीं है चीजों की, उसे कोई जोश ही नहीं है उसके अंदर चीजों को लेकर के, कोई दिलचस्पी ही नहीं है, उसे हम नॉन चैलेंट भी बोल सकते हैं। मुंडेन तो बोल ही सकते हो, नॉन चैलेंट भी बोल सकते हो, ठीक है, बेपरवाह इंसान। अब इसी का समानार्थी क्या हो जाएगा? काम, कि बड़ा ही शांत है यार ये इंसान, तो इसको तो बिल्कुल फर्क नहीं पड़ रहा ये सुनकर, इस इत, इतनी गुस्सैल खबर को सुनकर, इतनी उदासी वाली खबर को सुनकर कि इंडिया पाकिस्तान से हार गया, कैसे हो सकता है यार। सो, बड़ा ही काम इंसान है, उसको हम काम भी बोल सकते हैं, बोल सकते हैं यार तुम तो बड़े कूल बैठे हो, तुम्हें गुस्सा ही नहीं आ रहा। या फिर हम बोल सकते हैं तुम बड़े अनकंसर्न्ड हो, यानी कि तुम तो बड़े ही क्या हो, तुम्हें तो कोई चिंता ही नहीं है, ठीक है, तुम्हें तो बिल्कुल भी, तुम तो बिल्कुल भी चिंतित नहीं हो। सो नॉन चैलेंट, अनकंसर्न्ड, कूल या काम होते हैं इसके सिनोनिम्स। इसका विपरीत होता है कंसर्न्ड, कि भाई बड़ी टेंशन है, बड़ी चिंतित है हम, ऐसे कैसे हो गया यार, ऐसे कैसे इंडिया हार सकती है पाकिस्तान से, आज तक नहीं हुआ, हम तो उसको अपना बेटा मानते थे, वो हार, वो जीत गया हमसे, ठीक है। और ऐसे ही हम उसको एंशियस भी बोल सकते हैं कि बहुत ही ज्यादा एंशियस, कि आप बहुत ही ज्यादा क्या हो कि भाई यार ऐसे कैसे हो गया, आपको तो बड़ी घबराहट हो गई इस चीज को लेकर के कि ये तो गलत है, ठीक है, मतलब परवाह है आपको। एक होता है बेपरवाह इंसान, नॉन चैलेंट, एक होता है जिसको परवाह होती है चीजों की, ठीक है। चलो वर्ड नंबर फाइव, ओरेटर। ओरेटर एक ऐसा इंसान होता है जिसके बोलने के स्टाइल बहुत ही ज्यादा कैसा होता है, बहुत ही अच्छा होता है, गुड स्पीकर। ओरेटर क्या होता है बेटा? वक्ता जिसको हम बोलते हैं। अब पब्लिक स्पीकर, एक पब्लिक स्पीकर, ठीक है, specially one who is eloquent और स्किल्ड। इलोक्वेंट यानी कि बहुत ही ऐसे फर्राटेदार बोल सकता है। अब हर किसी के बस की, अब यहाँ पे समझना, हर किसी के बस की नहीं है जाकर के बहुत ही बढ़िया सा भाषण दे देना, पब्लिक के सामने खड़े होकर के बोलना। कई बार होता है ना स्टेज पर कुछ बच्चे स्टेज पे जाने से घबराते हैं। क्यों घबराते हैं? क्या वो स्टेज पे खड़े नहीं हो सकते? क्या है, जमीन ही तो है, एक जमीन ही तो है, वहां जाके खड़े तो होना है। नहीं, वो घबराते हैं उन सामने खड़े लोगों से। वो चार लोगों के सामने, चार छोड़ो चालीस लोगों के सामने, भीड़ के सामने नहीं बोल सकते। कुछ लोगों को डर लगता है उस चीज में, कुछ लोगों को घबराहट होती है। लेकिन कुछ लोग आपने देखे होंगे जो इतने ज्यादा होते हैं ना, वो बने ही ऐसे होते हैं कि यार मुझे स्टेज पर जाकर के कोई काम करना है, मुझे भेज दो, मुझे बहुत मजा आएगा, मैं कर सकता हूँ ये काम, है ना। सो वो क्या होते हैं, जो इंसान पब्लिक में बहुत अच्छे भाषण दे सकता है, पब्लिक का एक समा बांध देते हैं वो। मतलब जब वो इंसान बोलने, मोदी जी को देखा है, मोदी जी को देखा है, जब मोदी जी स्टेज पर आते हैं ना, जब वो बोलते हैं तो लोग शांत होकर के सुनते हैं, क्योंकि वो जब बात करते हैं, जब वो बात करना शुरू करते हैं, जब वो स्पीच देना शुरू करते हैं तो ना एक समा बंध जाता है और लोग सुनना शुरू कर देते हैं।
है कि नहीं? लोग सुनना शुरू कर देते हैं, ठीक है, लोग उनका, उनकी बातों को ध्यान देना शुरू कर देते हैं, क्योंकि वो बहुत ही बढ़िया पब्लिक स्पीकर हैं, बहुत ही अच्छे पब्लिक स्पीकर हैं। चाहे वो हिंदी में ही भाषण दे रहे हों, चाहे वो इंग्लिश में भाषण दे रहे हो, किसी भी भाषा, किसी भी भाषा के अंदर वो बोल रहे हों, जब वो बोल रहे होते हैं तो उनकी बातों में एक लय होता है, उनकी बातों में एक फ्लो होता है। हर कोई इंसान वो नहीं कर सकता, हर कोई इंसान वो नहीं कर सकता। लोग अटक जाते हैं, लोग भूल जाते हैं, लोगों को समझ में नहीं आता कि कैसे बोलें, क्या बोले, कहीं पब्लिक गुस्सा ना हो जाए, है ना। तो कुछ कुछ ही लोग होते हैं जो क्या करते हैं, जो ना अपनी इस तरीके से भाषण देते हैं, इस तरीके से बात करते हैं पब्लिक के सामने कि हर एक इंसान का दिल छू जाते हैं। वो क्या होते हैं, उन्हें हम ओरेटर बोलते हैं। जो इतने स्किल्स, यानी कि उनके अंदर गुण होते हैं इस चीज़ का कि भाई गुण है इस बंदे बंदे के अंदर कि वो बोलता है ना जब, तो लोग सुनते हैं। अमिताभ बच्चन को देखा है, अमिताभ बच्चन की आवाज़ देखी है, अमिताभ बच्चन को बोलने का तरीका देखा है। जब अमिताभ बच्चन बोलना शुरू करते हैं ना तो लोग खड़े होकर के सुनते हैं। उनकी आवाज़ में इतना दम है, उनकी बातों में इतना दम होता है, उनका बोलने का तरीका ऐसा है कि लोग ना चलता फिरता इंसान भी रुक करके सुनेगा कि यार अमिताभ बच्चन कुछ कह रहे हैं, अच्छा ही कह रहे होंगे, कुछ तो पते की बात होगी। तो इंसान को समा बांध देते हैं वो। ऐसे इंसान को हम ओरेटर बोलते हैं। इलॉक्वेंट मतलब जब फर्राटेदार बढ़िया बढ़िया तरीके से बिना हिचकिचाए बिना घबराए जब इंसान बोलता है। इलॉक्वेंट वर्ड वो है जो मैंने आपको पिछले लेक्चर में समझाया भी था, ठीक है। चलो अब सिनोनिम क्या होता है, इसी का समानार्थी होता है स्पीकर। ओरेटर बोल लो, स्पीकर बोल लो, बात तो एक ही है, जो भाषण देता हो, जो वक्ता हो, या लेक्चरर बोल लो, है ना। और इसका विपरीत क्या हो जाएगा, साइलेंस, कि बोलना ही नहीं जानते, स्पीचलेस, स्पीचलेसनेस, है ना, कि बोलना ही नहीं आता है, घबरा जाते हैं, बोल ही नहीं सकते, एकदम मौन खड़े हो जाते हैं, साइलेंट एकदम, ठीक है। चलो सो अगला वर्ड आ जाता है वर्ड नंबर सिक्स, पार्च्ड। पार्च्ड का मतलब होता है जब हमें बहुत गंदी प्यास लगी, एक्सट्रीमली थर्स्टी, बहुत ही बुरे तरीके से प्यासा इंसान को हम पार्च्ड बोलते हैं। या फिर इसका एक और मतलब है ड्राइड आउट विद हीट, जब कोई चीज गर्मी की वजह से सूख जाए। यहाँ पे आप समझना, कई बार ऐसे होते हैं ना यार, रात के बीच में एकदम से आंखें खुलती है और ऐसा लगता है कि इतनी गंदी प्यास लग रही है कि हम प्यास के मारे मर जाएंगे, गला सूख चुका है। पता नहीं कितने बच्चों के साथ ऐसा होता है, मेरे साथ ऐसा होता है, क्योंकि हम लोग ऐसे क्लास वगैरह ले रहे होते हैं, इतना बोलते हैं, तो कई बार ना ऐसा होता है गला एकदम होता है ना सूख जाता है। बहुत ज्यादा गर्मी देखी आपने, जब बहुत गंदी गर्मी में हम लोग जून के महीने में बाहर निकल जाओ और आपके पास पानी की बोतल नहीं है, सोचकर ही अजीब लगता है कि यार जून के महीने में गर्मी में बाहर निकलना बिना पानी की बोतल के, मतलब गले गला सूख जाएगा और बहुत बुरे तरीके की प्यास लगती है। तो हम क्या बोल सकते हैं, I am parched, यानी कि मैं बहुत ही ज्यादा प्यासा हूं भाई, मेरे को बहुत तगड़ी प्यास लगी है। और पार्च्ड क्या होता है, आपने देखा है गर्मी के मौसम में क्या होता है, गर्मी के मौसम में हीट बहुत ज्यादा होती है, गर्मी बहुत ज्यादा होती है, तो अगर आपके आंगन में पानी पड़ा है ना तो वो सूख जाएगा थोड़ी देर में, तो उसको हम पार्च्ड बोल सकते हैं कि गर्मी की वजह से कोई चीज जब क्या हो जाए, ड्राई हो जाए, सूख जाए, बस। तो ये होता है पार्च्ड का मतलब, सिंपल। अब देखो इसका सिनोनिम क्या हो सकता है, डिहाइड्रेटेड। जब डिहाइड्रेटेड, जब हम बहुत ज्यादा प्यासे होते हैं, when we are extremely thirsty, तो हम डिहाइड्रेटेड भी बोल सकते हैं, पार्च्ड भी बोल सकते हैं, एयर्ड भी बोल सकते हो, ठीक है, जब कोई चीज गर्मी की वजह से सूख जाए। और इसका विपरीत क्या होता है? सोकिंग। भाई कोई चीज सूख गई है गर्मी की वजह से तो यानी कि गीली हो गई है, वेट है, सोकिंग है, सिंपल। हाइड्रेटेड भी बोल सकते हो, प्यासे थे अब नहीं हो, हाइड्रेटेड हो, पानी पी रखा है, बस सिंपल है। चलो सेवेंथ वर्ड आता है प्रिटेंशियस। एक होता है ना दिखावा, दिखावा सुना है, प्रिटेंड करना, दिखावा। एक होता जैसे कि अगर मैं समझाऊं तो कुछ लोगों को ना इतना ज्ञान होता नहीं है जितना वो जिंदगी में झाड़ते हैं, सुना है, है ना। कुछ लोगों को इतना नॉलेज होती नहीं है जितना वो दिखाते हैं। अब एग्जाम में कुछ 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 ऐसे लोग होते हैं ना, एग्जाम में नंबर आते हैं चार और ज्ञान झाड़ते हैं चार हजार का। अरे यार मैंने तो अपनी लाइफ में पता है एक बार मैं वहां गया था, मैंने इतना कुछ किया, मतलब मेरे पता है मैं बचपन में मतलब इतना ज़्यादा पढ़ाई में तेज था कि मेरे मैंने टॉप मारा था, मैंने ये किया था। और एग्जाम ले लो उनसे कभी, उनका एग्जाम में देखना चार नंबर आएंगे। तो क्या है, प्रिटेंड करते हैं, दिखावा करते हैं बहुत ही अलग कुछ होने का, लेकिन असलियत में कुछ नहीं है। उसे बोलते हैं प्रिटेंड करना। और प्रिटेंशियस ऐसे लोग होते हैं जो क्या करते हैं, जो दिखावा करते हैं कि बहुत है लेकिन होता कुछ नहीं है, ठीक है, उसे प्रिटेंशियस बोलते हैं। देखो, attempting to impress by affecting great importance, लोगों को इंप्रेस करना, लोगों को खुश करना, ये दिखा करके बहुत कुछ है हमारे पास, हम तो अलग ही लेवल के खिलाड़ी हैं, लेकिन होता कुछ नहीं है, एक्चुअली पोजेस्ड है ना, जितना होता नहीं है उससे ज्यादा बोलकर क्या करना, दिखावा करना। कपटी भी बोल सकते हैं ऐसे लोगों को, क्योंकि वो लोग दिखावा करते हैं, उनमें असल में कुछ होता नहीं है, खोखलापन है अंदर से, ठीक है। ऐसे लोगों को बोलते हैं प्रिटेंशियस पीपल। और वो जो काम करते हैं वो होता है प्रिटेंड करना, दिखावा करना और दिखावटी, ठीक है, दिखावटी इंसान की बहुत दिखावा करता है वो, ठीक है, बहुत प्रिटेंड करता है, उस इंसान को प्रिटेंशियस बोला जाता है कि यार मैं तो मतलब ना, मैं पता है मतलब मैं तो बीएमडब्ल्यू से नीचे कभी पैर ही नहीं रखा, मैंने तो आज तक कभी रिक्शा में ट्रैवल ही नहीं किया, बस बस क्या होता है, बस में तो कभी मैं बैठा ही नहीं, मतलब प्रिटेंड तो ऐसे कर रहे हो बहुत अमीर हो, और पता चलता है कि क्या कहते हैं रोज क्या करते हैं, पैदल घर जाते हैं क्योंकि बिल्कुल भी पैसे नहीं है। सो इतना दिखावा क्यों करना जितना है ही नहीं आपके पास, इतना ज्यादा किसी चीज को बढ़ावा ही क्यों देना जितना आपके पास हो ही ना असल में। सो होता है कि प्रिटेंड करना कि है कुछ और दिखाते कुछ है, और ऐसे लोगों को प्रिटेंशियस बोलते हैं। अब इसका समानार्थी होता है फ्लैशी, फ्लैशी बोलते हैं हम ऐसे लोगों को, या तो प्रिटेंशियस बोलो या फ्लैशी, मतलब आप फ्लैश कर रहे हो, आप चीजों को दिखावा कर रहे हो, फ्लैश करना यानी कि दिखाना, और फ्लैश यानी कि दिखावटी लोग, ठीक है। और इसी की जगह इन्फ्लेटेड यानी कि जबरदस्ती जो बढ़ा चढ़ा करके बोलते हैं, होता कुछ नहीं है। इसका विपरीत होता है बेटा, अब आप देखो दिखावटी इंसान जो बहुत ज्यादा बढ़ा चढ़ा करके बातें कर रहा है, मैं ये हूं मैं वो हूं, पर असल में कुछ नहीं है, उसका विपरीत हो जाएगा कि जेन्युइन इंसान, जैसा है वैसा दिखाना, जेन्युइन इंसान, मॉडरेट, ज्यादा कोई दिखावा नहीं करना, जैसा हो वैसा, ठीक है। ये होता है सेवेंथ वर्ड का मतलब। आठवां शब्द है प्रोकास्टिनेट। प्रोकास्टिनेट का मतलब क्या होता है? प्रोकास्टिनेट यानी कि कल पे टाल देते ना हम, आज करे सो कल कर। ए, एक कहावत है ना, आज कल करे सो आज कर, आज करे सो अब, पल में परले होएगी बहुरी करेगा कब, यही करके ना कहावत। हाँ, सो कुछ लोग होते हैं यार आज करे सो एक काम करो कल करते हैं, आज सो जाते हैं। सो क्या होता है, कल पे टाल देने का जो काम हम करते हैं ना उसे प्रोकास्टिनेशन कहते हैं। प्रोकास्टिनेट करना मतलब कि कल पे डाल देना, और प्रोकास्टिनेशन ये प्रक्रिया है जो हम कल पे डालते रहते हैं ना काम, यार अभी कौन करेगा, अच्छा मैडम ने बोला है कि दस तारीख को मुझे अपना असाइनमेंट, अपना प्रोजेक्ट सबमिट करना है, अभी तो दस दिन है, चलो कल करूंगा। अब वो कल आ जाता है और वो कहते हैं, कहावत है कि कल कभी नहीं आता, दो तारीख हो गई है, अरे अभी तो पूरे आठ दिन हैं, कल करूंगा। तीन तारीख हो गई, अरे अरे कल करूंगा। ऐसे करते करते नौ तारीख हो गई, दस तारीख हो गई, अरे बाप रे प्रोजेक्ट देना था करा ही नहीं। तो ये क्या कर रहे हो आप, ये प्रोकास्टिनेट कर रहे हो, कल पे डाले जा रहे हो। और ये प्रक्रिया क्या है, प्रोकास्टिनेशन है कि तुमने करा ही नहीं काम और तुम कल पे डालते चले गए, इसे प्रोकास्टिनेट कहते हैं, ठीक है। टाल मटोल करना, डीले और postpone action, put off doing something, या तो किसी काम को डीले कर देना कि अभी क्या करेंगे, बाद में करेंगे, बाद में करेंगे, बाद में करेंगे, पोस्टपोन कर देना, आज क्या करना कल करते हैं, अरे अब क्या करना, अरे बाद में करेंगे, है ना। पुट ऑफ डूइंग समथिंग, किसी चीज को टालते रहना, टाल मटोल करना, उसको हम बोलते हैं प्रोकास्टिनेट। अब उसी का समानार्थी होता है स्टॉल। स्टॉल यानी कि ऐसे टहलाते रहना चीजों को, यार अभी कर लूंगा ना यार, अभी बाद में कर लूंगा, अभी क्या करना है, बाद में कर लेंगे, बाद में कर लेंगे, बाद में कर लेंगे। स्टॉल, स्टॉल यानी कि टहलाना इधर उधर, ठीक है। और डीले, लेट करना। इसका विपरीत क्या हो जाता है फिर, इसका विपरीत हो जाता है कि जल्दी करना, एकदम जल्दी, हरिडली, हेसन, ठीक है। हेसन मतलब जल्दबाजी में काम करना, कि कल करे सो आज ही कर लो, ठीक है, या एक्सेलरेट, जल्दी जल्दी में काम करना, ठीक है। चलो अगला वर्ड आ जाता है नाइन्थ हमारा, प्रूडेंट। प्रूडेंट का मतलब होता है एक्टिंग विद और showing care and thought for the future. बेटा प्रूडेंट होता है कि जो इंसान ना अपने भविष्य को सोच करके चलता हो कि यार आज एक, मतलब मैं आपको यहाँ पे एक उदाहरण से समझाना चाहूंगी। एक इंसान होता है जो बोलता है कि यार आज मेरे पास बहुत पैसा है, आज मेरे पास एक लाख रुपया है, आज मैं इस एक लाख रुपए को क्या कर देता हूँ, आज ही आज मैं एक लाख रुपया, भाई वो होता रहेगा, अब आज एक लाख रुपए आ गए हैं तो कल भी आएंगे एक लाख रुपए, परसों भी आएंगे, खर्च कर दो सारा। और एक इंसान होता है जो भविष्य की सोच के चलता है कि यार आज एक लाख है, पता नहीं भविष्य में क्या हो, तो इस एक लाख को खर्च करने की जगह ज्यादा से ज्यादा हम बचत कर लेते हैं, सेविंग्स कर लेते हैं। वो इंसान क्या है, वो एक प्रूडेंट है, क्योंकि वो भविष्य की सोच करके चल रहा है, वो भविष्य के ऊपर विचार करके चल रहा है कि भाई आज है ठीक है, लेकिन भविष्य का सोचो, कल का किसी को नहीं पता है ना, कल किसी का नहीं देखा है, सो कल पता नहीं क्या हो सकता है, तो सोच करके चलो, भविष्य में कुछ भी हो सकता है, तो उसको, उसको कंसिडर करके चलो, उसको सोच करके चलो। आज आज में इतना मत जियो कि आज आज में आपने केवल सब कुछ क्या कर दिया, आज आज में आज पैसा आया और पूरा खर्च कर दिया और पता चले कल के हालात बिगड़ गए तो आपके पास कुछ नहीं बचा। सो ऐसे इंसान को प्रूडेंट इंसान कहते हैं जो फ्यूचर को सोच करके चलता है, जो फ्यूचर को थॉट दे करके चलता है, है ना। एक्टिंग विद हरकत करना या शोइंग केयर, परवाह दिखा रहे हो आप, है ना, थॉट, सोच के चल रहे हो आप फ्यूचर के बारे में, या तो फ्यूचर का देख करके चल रहे हो, फ्यूचर को सोच करके उसकी तरफ परवाह करके कि आगे पता नहीं क्या हो जाए यार, सोच के चलो, है ना, तो वो होते हैं प्रूडेंट। अब इसका क्या होता है, इसका सिनोनिम, इसका समानार्थी वाइज भी बोल सकते हैं कि यार ये इंसान सोचा समझा, एक, एक समझदार इंसान है, वाइज पर्सन है, वेल जज्ड, सोच समझ के काम करता है, है ना। कल का किसी को नहीं पता, अच्छा या बुरा कुछ भी हो सकता है, तो आज का सोच के चलो। अब इसका सिनोनिम क्या हो जाएगा, अनवाइज, बेवकूफ, मूर्ख इंसान बोल सकते हैं हम, और या फिर सीधा सीधा इसका अगर विपरीत करना है तो इम्प्रूडेंट बोल दो, यानी कि जो फ्यूचर का सोचता ही नहीं है, आज में रहने वाला, आज कर दो, आज पैसा आया है खर्च कर दो भाई, छोड़ो कल क्या देखेंगे। अब देखो अगला आता है दसवां word reconciliation, reconciliation sorry, reconciliation का मतलब होता है सुलह, सुलह कर लेना, ठीक है। रिकंसाइलेशन का मतलब होता है सुलह कर लेना। Restoration of friendly relation, re friendly relations, restoration का मतलब होता है वापस से स्थापित कर लेना, रिस्टोर स्थापित कर लेना, वापस पुनः स्थापित करना। तो जिसके साथ आपके अच्छे रिश्ते थे उसके साथ दोबारा से अच्छे रिश्ते बना लेना। अब कई बारी क्या होता है यार, दोस्त हैं तो लड़ाई तो होगी ही, जितनी अच्छी बातें होंगी उतनी लड़ाइयाँ भी हो जाती हैं। तो दोस्तों के साथ कई बार लड़ाइयाँ वड़ाइयाँ हो जाती हैं, कोई एक आधा दोस्त नाराज हो जाता है, गुस्सा वुस्सा हो जाता है, हम भी एटीट्यूड में आ जाते हैं, क्यों बात करूं मैं, उसने मेरे से उल्टा बोला। दोस्त भी एटीट्यूड में आ जाता है, मैं क्यों बात करूं, उसने उल्टा बोला। लड़ाई कर ली, एक दूसरे को दस तरीके की उल्टी सीधी बातें कर दी हैं, दस तरीके की लड़ाई कर चुके हो तुम लोग, और फिर क्या होता है, फिर हमें याद तो आती ही है अपने दोस्त की, तो हम जाते हैं ना सुलह करने कि छोड़ो यार ये लड़ाई वड़ाई जाने दो यार, मैं नहीं, मेरे को बात करनी है तुझसे और मेरे को लड़ाई नहीं करनी है, हम लोग बेस्ट फ्रेंड्स हैं, हम बेस्ट फ्रेंड्स ही रहेंगे, चलो यार चलो चल के मोमोज खा के आते हैं, इतनी क्या एक दूसरे से लड़ाई करनी है, ऐसे लड़ाई वड़ाई नहीं करेंगे। सो क्या है, सुलह कर ली, वापस से दोस्ती बना ली, पुनः स्थापित कर ली दोस्ती। अभी लड़ पड़े थे किसी चीज़ पर और देखो अब दोबारा से दोस्त बन गए हैं, सो रिकंसाइलेशन, ठीक है। देखो इसका समानार्थी होता है रीयूनाइटिंग, दोबारा से एक हो गए हो तुम लोग, या फिर सेटलमेंट, भाई कर लिया सेटलमेंट कि जाने दो ना यार, लड़ाइयाँ तो चलती रहती हैं, तो हम छोटी छोटी बातों पे लड़ ही जाते हैं, अब दोबारा से दोस्ती कर लेते हैं, बातचीत कर लेते हैं, याद आ रही है अपने दोस्त की बातें बतानी है उसको, चार तरीके की गॉसिप और गप्पे किसके साथ मारेंगे, अपने दोस्त के साथ ही तो मारेंगे, कौन सुनता है इतनी बातें हमारी, हमारा दोस्त ही तो सुनता है, सिंपल। तो ठीक है, एंटोनिम क्या हो जाएगा बेटा इसका, एंटोनिम हो जाता है एलियनेशन, कि तुमने ना छोड़ ही दिया फिर अपने दोस्त को, तुमने कहा मैं नहीं बात करूंगा तो नहीं करूंगा, फिर तो जो दूरी है ना, जो गैप है वो और आता जा रहा है और अकेला कर दिया तुमने उसको, तुम वापस बात ही करने नहीं गए, ठीक है। इन कंपैटिबिलिटी कि भाई नहीं करनी है तो नहीं करनी है, ये तो फिर आखिरी है, अब हमें दोबारा से बात करनी नहीं है, हमारे बीच में कुछ मेल नहीं खाता, दूरी रहे तो बेहतर है, वो वो हरकत कि तुम सुलह करने ही नहीं गए, ठीक है। चलो ग्यारहवां शब्द आता है स्क्रूटिनाइज, एग्जामिन और इंस्पेक्ट क्लोजली एंड थरली, जांच पड़ताल करना बहुत ही नजदीकी से, बारीकी से, उसको बोलते हैं स्क्रूटिनाइज। क्या बोलते हैं उसको, बोलते हैं बच्चे स्क्रूटिनाइज। देखिए ठीक है, उसको बोला जाता है स्क्रूटिनाइज। सो एग्जामिन और इंस्पेक्ट क्लोजली एंड थरली, किसी चीज को क्या करना, किसी चीज को बहुत ही नजदीक से, बहुत ही जांच परख के, बहुत ही बारीकी से जांचना, जांच पड़ताल करना किसी चीज की। अब देखो किसी मामले की जांच पड़ताल कर रहे हो तब भी आप स्क्रूटिनाइज बोल सकते हो, ठीक है। किसी मामले की जांच पड़ताल कर रहे हैं तब भी हम क्या बोल सकते हैं, तब भी हम स्क्रूटिनाइज बोल सकते हैं कि स्क्रूटिनी, आप बहुत ही गहरे रूप से, बहुत ही डीप तरीके से जांच पड़ताल कर रहे हो। इसका सिनोनिम क्या हो जाएगा, समानार्थी, इंस्पेक्ट करना या स्कैन करना, है ना। नजरों से एकदम तुमने जांच परख कर ली है, पूरी की पूरी इंस्पेक्शन कर चुके हो, जांच पड़ताल कर चुके हो। इसका विपरीत हो जाएगा ग्लैंस एट, कि तुमने बारीकी से कोई नहीं, एक नजर, एक झलक, ऐसे देखा और ऐसे मुड़ गए, इसको कहते हैं झलक, एक झलक मारना। स्क्रूटिनी होती है कि प्रॉपर तरीके से देखना, अच्छे से जांच पड़ताल करना, एक एक बारीकी को, है ना, खंगोल करके देखना, ढूंढ करके देखना, चीज अगर आई है हाथ में तो हाँ भाई इसमें क्या हो सकता है, ये क्या है, अच्छे से देखना। सो वो होता है स्क्रूटिनाइज करना। आप बहुत टाइम बिता करके उसके ऊपर देख परख कर रहे हो उसकी, और एक ग्लैंस का मतलब एक झलक देखा, हाँ ठीक है यार, वो हो जाता है, ठीक है, उसका विपरीत। चलो बारहवां जो आता है वो है सटल। सटल यानी कि हल्का फुल्का। अब हम कई बार बोलते हैं यार मेरा ना मेरे दोस्त के साथ हल्का सा एक आर्ग्यूमेंट हो गया, आर्ग्यूमेंट यानी कि बहस हो गई, हल्की फुल्की सी बहस हो गई, तो सटल आर्ग्यूमेंट बोल सकते हैं। सटल, सटल वर्ड। अब इसके अंदर ना बेटा बी जो है ना, सबटल मत बोलना, बी जो है वो साइलेंट होता है, बी जो है वो साइलेंट वर्ड है, सटल बोलते हैं, है ना। सटल यानी कि हल्का। अब मैं बोलूँ यार मुझे ना, मैं हल्का सा नाराज हूँ, तो हम क्या बोलेंगे, I am subtly angry, subtly angry, हल्की फुल्की नाराज है। हल्का सा बहस हो गई हमारे दोस्त के साथ तो हम क्या बोलेंगे, सटल आर्ग्यूमेंट। तो हल्की फुल्की चीज जिसमें ज्यादा गहराई ना हो, जिसमें ज्यादा ऐसे दबाव ना हो जिस चीज के ऊपर, हल्का फुल्का सा, उसको हम सटल बोलते हैं। देखो सो डेलिकेट और precise as to be difficult to analyse और डिस्क्राइब, मतलब कोई चीज इतनी हल्की फुल्की सी होती है जिसको आप क्या ही डिस्क्राइब करोगे, यार हल्की सी आर्ग्यूमेंट हो गई, अब उसको क्या ही इतना बड़ा बताएं, कुछ है ही नहीं इतना बड़ा उसमें बताने लायक, क्योंकि हल्का फुल्का सा थोड़ी हो गई बहस वहस, ठीक है, बस खत्म हो, उसके बाद चली गई। तो हल्की फुल्की चीज जिसमें ज्यादा दबाव नहीं होता, जिसमें ज्यादा ऐसा कुछ बताने लायक है ही नहीं, हल्का फुल्का सा, उसे सटल बोलते हैं। अब इसका समानार्थी है फाइन, यानी कि बहुत बारीक सी कोई चीज, या प्रिसाइज, बहुत छोटी सी कोई चीज, ठीक है। और इसका विपरीत हो जाता है क्रूड, के भाई बहुत ही मतलब बड़ी बात, कोई कुछ बहुत ही बड़ा हो गया, फट गया कुछ बहुत ही ज्यादा दोस्तों के बीच में, लड़ाई झगड़ा हो गया, मुक्का वुक्का मार दिया किसी ने, सटल आर्ग्यूमेंट नहीं था, फिर तो बहुत ही गंदी बहस हो गई, तोड़ ताड़ के आ गया एक दूसरे का मुंह, फिर तो वो बहुत ही बड़ा है, ठीक है। सटल मीन्स हल्का फुल्का। थर्टींथ वर्ड है टैक्टफुल। टैक्टफुल का मतलब क्या होता है, देखो टैक्टफुल एक तो होता है बहुत ही टैक्ट, टैक्टिक्स अगर हम बोलें तो टैक्टिक्स मतलब कि आ, क्या बोल सकते हैं हम, पहले इसको पढ़ लो। देखो, हैविंग और showing skill and sensitivity in dealing with others और विद डिफिकल्ट इश्यूज, हैंडल करना किसी चीज को, ठीक है। तरकीब, टैक्टफुल आ गया मेरे को एकदम से, मैं भूल गई थी। टैक्टफुल का मतलब होता है तरकीब। सो देखना, हैविंग या तो होना या तो दिखाना, ऐसी ऐसी, ऐसे गुण और ऐसी सेंस, ऐसी सेंसिटिविटी कि आप दूसरों के साथ ना बढ़िया तरीके से और मुश्किल से मुश्किल घड़ी में आप उन लोगों के साथ अच्छे तरीके से हैंडल कर सकते हो। होता ना एक इंसान, एक इंसान बहुत टैक्टफुल, कोई कोई इंसान बहुत टैक्टफुल होते हैं, यानी कि उनके, उनको ना इतनी अच्छी तरकीबें आती हैं कि वो बुरी से बुरी, बेकार से बेकार परिस्थिति को बड़े आराम से बहुत ही चुटकियों में निपटा देते हैं, उन्हें हैंडल करना आता है चीज़ों को, ठीक है। सो या तो आपके अंदर ऐसी चीज़ है, आपके अंदर, आप अंदर से ऐसे इंसान हो जो बहुत ही आसानी से क्या कर लेता है, चीज़ों को हैंडल कर लेता है, है ना, उसको आता है, या फिर आप, आपके अंदर आप ये गुण दिखाते हो दूसरों को, तो वो इंसान टैक्टफुली कहलाता है कि आप ये गुण दूसरों को दिखाओ कि भाई मैं अच्छे से काम कर सकता हूँ, या आपके अंदर असलियत में हो, ठीक है। तो अगर आप चीज़ों को बहुत आसानी से हैंडल कर पा रहे हो, मुश्किल से मुश्किल डिसीजन, मुश्किल, मुश्किल से मुश्किल सिचुएशन को बड़े आसानी से हैंडल कर पा रहे हो, यानी कि आपको तरकीब आती है, तो ऐसे आप टैक्टफुल इंसान हो। अब देखो ऐसे ही हम इसका समानार्थी बोलते हैं कंसिडरेट, क्या बहुत सोच समझ के चलते हो, आपको बहुत तरकीबें आती है, आप ध्यान पर रख के चलते हो, और सेंसिटिव, लोगों का ध्यान रख के चलते हो। इसका विपरीत हो जाएगा टेकलेस, टैक्टलेस, यानी कि जिस इंसान को बिल्कुल भी कुछ नहीं पता है और वो दूसरों का ध्यान रख के भी नहीं चलता और ना वो उसे किसी सिचुएशन को हैंडल करना आता है, या फिर इनडिस्क्रीट, ठीक है, ये वर्ड्स हो जाते हैं। क्लियर है बेटा? चलिए आता है फोर्टीन्थ वर्ड ट्रांजिएंट। ट्रांजिएंट का मतलब क्या होता है? क्षणिक, बहुत ही छोटे छोटे से टाइम के लिए, बहुत ही मोमेंटरीली, ठीक है, टेम्पररी, शॉर्ट लिव्ड, देख रहे हो मोमेंट, एक क्षण भर का, जो चीज लंबी ना जीती हो, बहुत ही छोटी हो, ठीक है, लंबी ना जीती हो, बहुत ही छोटी हो, lasting only for a short time, ऐसी चीज जो बहुत छोटे समय के लिए टिकती हो, बहुत ही छोटे समय के लिए, ठीक है, इम्परमानेंट यानी कि टेम्पररी भी बोल सकते हैं, क्षणिक, क्षण भर का। ट्रांजिएंट मतलब क्षण भर का, एक पल भर का, पल भर की चीज को हम ट्रांजिएंट बोल सकते हैं। ट्रांजिएंट मोमेंट, कैसा पल था? क्षण भर का पल था, ट्रांजिएंट बोल दो उसकी जगह, ठीक है, क्षण भर का। सो टेम्पररी, जो चीज लंबी ना चलती हो भाई, क्षण भर की है, टेम्पररी है, शॉर्ट लिव्ड, छोटी सी समय के लिए। और उसका विपरीत क्या हो जाएगा? परमानेंट, कि हमेशा के लिए, परपेचुअल, कभी ना खत्म होने वाला, अनंत काल तक के लिए, है ना। छोटी चीज का उल्टा क्या हो जाएगा? बहुत लंबे समय के लिए, तो ये हो जाता है। और लास्ट वर्ड रहेगा शायद आज का हमारा ये फिफ्टींथ, हाँ जी, ओके, हमारे पास एक और वर्ड है, ओके ओके, सो फिफ्टीन से ज्यादा है, बोनस। चलो विंडिकेट, विंडिकेट का मतलब होता है क्लियर समवन ऑफ ब्लेम और सस्पिशन। जब आप ना किसी को क्या करते हो, गैर बाइज्जत बरी करते हैं ना कोर्ट, कि भाई हमने तुम्हें आजाद किया, हमने तुम्हें दोष मुक्त करना। विंडिकेट का मतलब है दोष मुक्त करना, कि आपने क्लियर समवन ऑफ ब्लेम, जो ब्लेम डला हुआ था उस इंसान का ब्लेम क्लियर कर दिया, आपने उस पर से इल्जाम हटा दिया, दोष जो था, दोष डाल रखा था कि ये इंसान खूनी है, इस पर खून करने का दोष लगाया हुआ है, आपने उसको उस दोष से मुक्त कर दिया, उस पर से वो ब्लेम क्लियर कर दिया, ठीक है। तो हमें साबित करना, सही साबित कर देना किसी इंसान को, दोष मुक्त कर देना, सही साबित कर देना। देखो क्लियर या एब्जॉल्व इसका होता है समानार्थी, और इसका विपरीत शब्द जो होता है कॉन्विक्ट या ब्लेम कर देना, कि दोष डाल देना या मुजरिम ठहरा देना, ठीक है, मुजरिम ठहरा देना।
और सिक्सटींथ वर्ड है वेरी, डब्ल्यू पे हम आ चुके हैं। वेरी, वेरी का मतलब है फीलिंग और showing caution about possible dangers और प्रॉब्लम। जब हम सावधान होकर के चलते हैं ना, तब हम बोलते हैं वेरी कि आप क्या हो, आप सावधान हो मुसीबतों को लेकर के, डेंजर्स को लेकर के, प्रॉब्लम्स को लेकर के, आप पहले से सावधान होकर के जब चलते हो तो हम वेरी बोलते हैं, यानी कि हिंदी में सावधान। कि आप क्या हो, चीज़ों को लेकर के बहुत ही ज़्यादा पहले से ही आप बहुत सोच समझ के चल रहे हो, यानी कि सावधान हो चीज़ों को लेकर के, यानी कि वेरी हो, कॉशियस, केयरफुल हो। और विपरीत क्या हो जाएगा कि आप बेपरवाह हो एकदम, आपको फर्क ही नहीं पड़ता चीज़ों को लेकर के, आप बोलते हो देख लेंगे जो आएगा, है ना, आप बिल्कुल भी सावधान नहीं हो, केयरलेस हो, अनवेरी भी बोल सकते हैं। एंड हमारा अगला वर्ड जो है लास्ट है जेलॉट। जेलॉट का मतलब क्या होता है? A person who has very strong opinions about something and tries to make other people have them too. Zealot का मतलब होता है कट्टरपंथी। होते हैं ना कुछ लोग कि भाई मेरा मानना है कि ये चीज़ ऐसी होनी चाहिए। अब बीजेपी और कांग्रेस की अगर हम बात कर ले तो कई बार क्या होता है, कांग्रेस में जो कांग्रेस का जो कार्यकर्ता होता है वो क्या होता है, वो कहता है कांग्रेस ही आगे है, तुम भी कांग्रेस में आ जाओ, तुम भी कांग्रेस के आ, क्या है ग्रुप में ज्वाइन हो जाओ, तुम लोग किसी और में मत जाओ, बीजेपी बेकार है। अब बीजेपी वाला क्या बोलेगा, बीजेपी वाला बोलेगा कि मैं जिसमें मानता हूँ, मैं जिस पार्टी में बिलीव करता हूँ वही सबसे बेहतर है, तुम्हें भी इसी में करनी चाहिए। तो कट्टरपंथी इंसान है ना कि वो अपनी जो मानता है उसका खुद का एक बहुत ही स्ट्रांग ओपिनियन है, उसकी खुद की एक बहुत ही आ, मजबूत राय है किसी चीज़ को लेकर के, और वो दूसरों को भी बोलता है इसी में विश्वास करो, मैं इसमें विश्वास करता हूँ, तुम्हें भी इसमें होना चाहिए, मैं बीजेपी में हूँ, तुम्हें भी उसी में आना चाहिए। तो वो क्या है, कट्टरपंथी, ठीक है। अब उसका सिनोनिम क्या होगा, एक्टिविस्ट या एंथुसियास्ट, जोशीला इंसान। और दूसरा क्या हो जाएगा इसका एंटोनिम, इसका विपरीत क्या हो जाएगा, मॉडरेट। सिंपल है कि नहीं, है ना। चलो सो, ये अपन जेड तक आ चुके हैं। अब आपका हो जाता है क्या, अब आपके हम आ जाते हैं क्विज पर और जल्दी से टेस्ट ले लेते हैं नॉलेज का कि एक्चुअल में तुम लोग को तुम्हारी वोकैबुलरी कितनी ज्यादा स्ट्रांग है। तो ये रहा question number one, and which word means absence of government. कौन से शब्द का मतलब होता है एब्सेंस ऑफ गवर्नमेंट, ठीक है। एनार्की, एरिस्टोक्रेसी, ऑटोक्रेसी, ऑटोनॉमी, ठीक है। अगला वर्ड जो आता है वो है government run by officials is called, government run by officials is called. सरकार जो कि किसके द्वारा रन की जाती है, ऑफिशियल्स के द्वारा, उसको क्या कहते हैं, डेमोक्रेसी, ब्यूरोक्रेसी, ठीक है। जल्दी चलिए सो आंसर चेक कर लेते हैं बेटे। क्वेश्चन नंबर वन का आंसर जो, जो है वो है ऑप्शन नंबर ए, एनार्की बोला जाता है, ठीक है, एब्सेंस ऑफ गवर्नमेंट को। सो ये वर्ड्स जो है ऐसे भी बहुत आते हैं भाई एग्जाम में, सो इसको प्लीज ध्यान रखना है इसका, ठीक है। और जो अगला है गवर्नमेंट रन बाय ऑफिशियल्स, उसको हम बोलते हैं ब्यूरोक्रेसी, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। चलो सो हमने आज की क्लास में कर लिया, antonyms भी कर लिए, synonyms भी कर लिए, सो अब बचा तो कुछ नहीं है, बचा है आपका प्रैक्टिस करना। सो जो मैं होमवर्क दे रही हूँ, होमवर्क तो करके आना, और जो मैंने आप लोगों को टिप्स बताई हैं बेटा उसको जितना ज़्यादा फॉलो कर लोगे, उसको उस पर जितना ज़्यादा काम करोगे, तो एग्जाम में अगर कहीं से भी उठ करके कुछ भी पूछा जाता है तो आप कभी मतलब उसमें फेल नहीं होगे, आंसर करके आ जाओगे, ठीक है। और अगली क्लास में मिलेंगे जहाँ पे ईडियम्स एंड फ्रेजेस करेंगे। So thank you so much, bye bye, take care.